एक बुद्धिमान वैक्ति, अक्सर चीजें हमें वैसी नहीं दिखती जैसी वे है, बलकि वैसी दिखती है जैसे हम है यह एक ऐसे बुद्धिमान वैक्ति की कहानी है, जो अपने गाउं के बाहर बैठा हुआ था एक यात्री उधर से गुजरा और उसने उस वैक्ति से पूछा, इस गाउं में किस तरह के लोग रहते हैं, क्योंकि मैं अपना गाउं छोड़ कर किसी और गाउं में बसने की सोच रहा हूँ तब उस बुद्धिमान वैक्ति ने पूछा, तुम जिस गाउं को छोड़ना चाहते हो, उस गाउं में कैसे लोग रहते हैं उस आदमी ने कहा, वे स्वार्थी, निर्दैई और रुखे हैं बुद्धिमान वैक्ति ने जवाब दिया, इस गाउं में भी ऐसे ही लोग रहते हैं कुछ समय बाद एक दूसरा यात्री वहां आया, और उसने उस बुद्धिमान वैक्ति से वही सवाल पूछा बुद्धिमान वैक्ति ने उससे भी पूछा, तुम जिस गाउं को छोड़ना चाते हो, उस गाउं में कैसे लोग रहते हैं उस यात्री ने जवाब दिया, वहां के लोग विर्नम, दयालू और एक दूसरे की मदद करने वाले हैं तब बुद्धिमान वैक्ति ने कहा, इस गाउं में भी तुम्हें ऐसे ही लोग मिलेंगे आम तोर पर हम दुनिया को उस तरह नहीं देखते जैसी वह है, बलकि जैसी हम खुद हैं वैसे देखते हैं इस कहानी से शिक्षा मिलती है कि ज्यादतर मामलों में दूसरों लोगों का वैवार हमारे ही वैवार का आइना होता है अगर हमारी नियत अच्छी होती है तो हम दूसरों की नियत भी अच्छी मान लेते हैं हमारा इरादा बुरा होता है तो हम दूसरों के इरादों को भी बुरा मान लेते हैं अगर आपको यह कहाने पसंद आई तो इस कहाने पर आपके क्या राय है यह जरूर कमेंट में बताए थैंक यू